Hello everyone, welcome back to your own channel Wealth SaGa. दोस्तों आज के दिन शाम को सॉलिड न्यूज़ ये है कि यूके की प्राइम मिनिस्टर ने कर दिया है रिजाइन, और यूके की प्राइम मिनिस्टर को रिजाइन करने के बाद यूके की मार्केट, यूरोपियन मार्केट तो फिर भी ठीक हैं, लेकिन यूएस मार्केट में आग लगी हुई है। एक परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी दिखाई पड़ रही है। SGX Nifty is all ablaze, 145 points की तेज़ी, 17650 के लेवल्स को ब्रेक करता हुआ दिखाई पड़ रहा है निफ्टी फिफ्टी, एसजीएक्स निफ्टी। तो कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब ये है कि कल के दिन मार्केट कम से कम सौ, सवा सौ पॉइंट्स पॉजिटिव ओपन होना एक्सपेक्टेड है। तो दोस्तों जिन भी स्टॉक्स में अच्छे रिजल्ट्स आए हैं उसको तो Evening Wrap में मैं कवर करता ही करता हूँ। Evening Wrap और मॉर्निंग, मॉर्निंग अपडेट ये दो पिल्स हैं जो अगर आपको इन्वेस्टिंग की हेल्थ को बेस्ट शेप में रखना है आपको इन दोनों को गो थ्रू करना ही पड़ेगा, otherwise you will miss out on important updates. फिलहाल दोस्तों तीन इंपॉर्टेंट स्टॉक्स के रिजल्ट्स आए हैं और उन तीन इंपॉर्टेंट स्टॉक्स में से दो स्टॉक्स ऐसे हैं जिनको कि आपको बाय करना ही करना है, जिसमें कि बहुत ही सॉलिड अपॉर्चुनिटीज दिखाई पड़ रही है। कौन से वो स्टॉक्स हैं? We are going to cover everything in this important video along with, along with the charts and the best buy levels. So without wasting any further time let's begin. दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं कि स्टॉक मार्केट में स्टॉक में तेजी तभी आती है जब उसके रिटर्न्स एक्सपेक्टेशन से बेहतर आते हैं या फिर एटलीस्ट इन लाइन हो। itc के रिजल्ट्स आए हैं, रिजल्ट्स आर ओके, मैं बिल्कुल भी नेगेटिव रिजल्ट्स नहीं कहूँगा। अगर हम लोग रेवेन्यू के फ्रंट के बारे में बात करें तो पिछले साल के कंपैरिजन में 21% का जंप है ईयर ऑन ईयर, और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बात करें तो 7% का जंप दिखाई पड़ रहा है। तो ये एक बहुत ही पॉजिटिव रिजल्ट है। रेवेन्यू के फ्रंट पे बात करें तो पिछले साल के कंपैरिजन में 27% का जंप दिखाई पड़ रहा है, पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में 6% डाउन है। तो, अ, you know, ये बात हो रही है रेवेन्यू की, ये बात हो रही थी प्रॉफिटेबिलिटी की। तो प्रॉफिटेबिलिटी मुझे लिखना चाहिए था यहाँ पर, तो प्रॉफिट हो गया 21% up, uh, year on year and quarter on quarter 7% up. Revenue के फ्रंट में बात करें तो 27% अप ईयर ऑन ईयर, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर 6% डाउन है। अगर हम लोग बात करें मार्जिन्स के फ्रंट की, तो जहाँ पिछले साल मार्जिन्स थे 36.3% के, वो मार्जिन्स में अभी, अभी जो मार्जिन्स आए हैं वो आए हैं 36.35। तो कहने का मतलब क्या है, मार्जिन्स भी बेहतर हैं। और, you know पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में, पिछले क्वार्टर में जो मार्जिन थे वो थे 32.7%, तो पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में भी मार्जिन्स काफ़ी ज़्यादा बेहतर आए हैं। तो कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब यह है कि जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है जो मार्केट एक्सपेक्ट कर रही थी वैसे ही आए हैं, रेवेन्यू भी इन लाइन है और मार्जिन्स बेहतर आए हैं जो मार्केट एक्सपेक्ट कर रहा था उससे बेहतर।
तो अगर आप मुझसे पूछें सर क्या एक्सपेक्ट कर रही थी मार्केट जो C N B C T V eighteen का पोल था उसके कंपैरिजन में, जो प्रॉफिट है वो 2.1% अप है, रेवेन्यू 1% डाउन है, एबिटा 5.3% अप है और मार्जिन्स में सॉलिड तेजी दिखाई पड़ रही है, 2% से ज़्यादा की तेजी है जो मार्केट ने एक्सपेक्ट किया था। तो रिजल्ट्स आर ओवरऑल पॉजिटिव, लेकिन स्टॉक भी कोई कम, कम तेजी नहीं दिखा रहा है। अगर स्टॉक के बारे में बात करें दोस्तों, स्टॉक वन ईयर हाई के आसपास ट्रेड कर रहा है। पिछले एक साल में 41% के रिटर्न्स हैं जो कि सेक्टर के, दोस्तों सिंपल सी चीज़ है, आईटीसी सेक्टर का लीडर है तो आईटीसी के रिटर्न्स आर इक्वल टू सेक्टर के रिटर्न, सिंपल। जबकि निफ्टी 50 सेंसेक्स रहे हैं फ्लैट। पिछले एक महीने में स्टॉक करीब 4-5% के आसपास पॉजिटिव है जो कि सेक्टर के इनलाइन है, जबकि निफ्टी 50 और सेंसेक्स रहे हैं ऑलमोस्ट फ्लैट। तो कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब यह है कि स्टॉक में जो पॉजिटिव तेजी, पॉजिटिव रिजल्ट्स पॉजिटिव आए हैं वो स्टॉक के प्राइस में भी एडिक्वेटली फैक्टर इन हो गए हैं। सो अगर आप मुझसे पूछे सर लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक कितना है, बेहतरीन है दोस्तों, लॉन्ग टर्म के लिए ITC is a great great stock to hold, क्योंकि दोस्तों स्टॉक का जो डिविडेंड यील्ड है वो है करीब 5% के आसपास। तो जो एफडी में आपको रिटर्न मिलते हैं वो रिटर्न्स तो ये स्टॉक देता ही देता है आपको इन टर्म्स ऑफ डिविडेंड। इसके अलावा जो ग्रोथ है सो अलग, और growth in terms of bonuses, in terms of split, in terms of dividend, दोस्तों बहुत ही सॉलिड स्टॉक है लॉन्ग टर्म के लिए। और दोस्तों ये स्टॉक जब कभी भी गिरता है तो मैं तो बल्क में उठाता हूँ। मेरी जो लास्ट बाइंग है स्टॉक की वो है लास्ट बाइंग, मैं लास्ट बाइंग जहाँ तक मुझे याद है अराउंड 250 टू 270, ये मेरी लास्ट बाइंग है। और 220 के आसपास तो एक ये मेरा स्टॉक इन द मनी हो गया था, तो uh, उस समय मैंने स्टॉक की डिलीवरी पूरी की पूरी ली थी। और लास्ट बाइंग वॉज 270, आई थिंक 270 या 280, मेरे को एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा है। लेकिन दोस्तों उसके बाद से मैंने स्टॉक में कोई परचेज फ्रेश नहीं किया है, क्योंकि उसके बाद से स्टॉक ने फिर मौका ही नहीं दिया। इस बार ब्रेकआउट होने के बाद स्टॉक पॉजिटिव ही चलता चला जा रहा है। अगर आप स्टॉक को के बारे में अभी बात करें तो स्टॉक में अभी भी कोई भी वीकनेस दिखाई नहीं पड़ रही है। सो अगर आप मुझसे पूछें कि क्या सर स्टॉक को बाय किया जा सकता है, तो मेरा आंसर इज येस, बट मैं इस प्राइस पे बाय करने के लिए आपको रिकमेंड नहीं करूंगा, एटलीस्ट मैं तो नहीं करूंगा, बाकी आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछ लीजिएगा। मेरे हिसाब से दोस्तों स्टॉक को बाय करने का सही price is two twenty to three twenty to two three twenty five. This happens to be a good range at this point in time. अब आप कहें सर 220 आएगा क्या, तो 220 आने की तो भाई मुझे उम्मीद एटलीस्ट शॉर्ट टर्म में दिखाई नहीं पड़ रही, but at this given time, at this given scenario, ये एक बेस्ट बाय लेवल दिखाई पड़ रहा है। सेकंड स्टॉक दोस्तों जिसके कि नंबर्स थोड़े से वीक दिखाई पड़ रहे हैं, ऑल्दो नंबर स्टैंड अलोन तो बढ़िया दिखाई पड़ रहे हैं। अगर आप बात करें प्रॉफिट की तो पिछले साल इसी क्वार्टर में जो प्रॉफिट्स आए थे उसके कंपैरिजन में 32% का जंप है भाई, 32% का जंप पिछले साल के कंपैरिजन में is massive, very very nice. Revenue पिछले साल के कंपैरिजन में despite slow down, despite growth, concerns, despite high crude prices, सारी चीज़ों को दरकिनार करके रेवेन्यू में 19% का जंप है, एबिटा 32% का जंप है। अगर बात करें यू नो मार्जिन्स की, तो जहां पिछले साल मार्जिन्स थे मात्र 12.7% के, अभी मार्जिन आया 14.2। किसी भी, किसी भी फ्रंट पे कोई वीकनेस नहीं है, कोई रेड कॉलम दिखाई नहीं पड़ रहा है। लेकिन दिक्कत यह है कि जो ब्लैक हॉर्सेज होते हैं ना, जो मतलब परफॉर्मर होते हैं, जो क्लास के टॉपर होते हैं, उनसे हमेशा टीचर कुछ बेहतर, कुछ ज़्यादा अच्छा एक्सपेक्ट करती है। तो अगर वो थोड़ा सा भी अंडर परफॉर्म करते हैं या फिर अपनी परफॉर्मेंस को कंटिन्यू रखते हैं, इंप्रूव नहीं करते हैं, तो टीचर को लगता है इस बंदे ने मेहनत नहीं करी। तो वही रीज़न, वही चीज़ दिखाई पड़ रही है asian paints में दोस्तों। एनालिस्ट का मानना यह था कि जो उसका प्रॉफिट आएगा वो आएगा 1075 करोड़, जो कि आया है 803.8, जो उनकी एक्सपेक्टेशन के हिसाब से 25% की गिरावट, अ, दिखाई पड़ रही है as per their expectation. Revenue के फ्रंट पे उन्होंने सोचा था कि आएगा 8900 करोड़, जो कि आया 8430, जो कि 5% कम है as per their expectations. EBITDA में 24% की गिरावट है। और अगर बात करें हम लोग मार्जिन्स की, तो एक्सपेक्टेड था कि 17-18% के मार्जिन आएंगे, जो कि आए हैं 14% के। तो ये वो टॉपर है, क्लास का वो टॉपर है जिससे कि टीचर्स की एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा रहती हैं, और अगर उसके नंबर वैसे आते हैं जैसा कि वो लाता रहा है और टीचर ने ज़्यादा एक्सपेक्ट किया है, तो उसको क्या होता है, असेसमेंट में कम मार्क्स मिलता है, क्योंकि उनको लगता है this guy has shame, shamed out. तो वही रीज़न है दोस्तों कि asian paints में आपको हो सकता है अगले वाले, आने वाले कुछ हफ्तों में कुछ प्रेशर दिखाई पड़े। But again that should not be taken negative, क्योंकि दोस्तों asian paints की मैंने अभी चारों के चारों कॉलम दिखाए पिछले साल के कंपैरिजन में बहुत ही सॉलिड हैं। तो हमें क्या करना है, बाय करना है। अब दोस्तों आप मुझसे पूछेंगे सर गिरावट, अ, क्या सिर्फ इसी कारण से है? दोस्तों देखो सिंपल सी चीज़ है, जो क्लास में बच्चा टॉपर है उसके, उसका जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो है वो भी उसके ऊपर stakes are high, stakes are high. 80 की पी पे चलने वाला कोई भी स्टॉक इस पूरे के पूरे पीयर सेगमेंट में नहीं है। लेकिन चूंकि रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 30% की है, रिटर्न ऑन इक्विटी 23% की है, ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है, प्रमोटर होल्डिंग 52% है, ऑल्दो 10-11% की प्रमोटर होल्डिंग प्लेज भी है, लेकिन जिस प्रकार के रिटर्न्स ये स्टॉक देता है, फ्री कैश फ्लो जनरेट करता है, उस प्रकार का कोई भी स्टॉक इसके पीयर्स में नहीं है। यही रीजन है कि स्टेक हाई है और हाई पीई पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है, हाई वैल्यूएशन पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है। ऑल्दो मार्केट के कुछ सेगमेंट को इसके रिजल्ट्स के बारे में अंदेशा था, यही रीजन है दोस्तों पिछले एक महीने में स्टॉक करीब 7.5% करेक्ट कर चुका है और एक रीजनेबल वैल्यू बाइंग जोन पे आता हुआ दिखाई पड़ रहा है। मेरे हिसाब से स्टॉक में थोड़ी सी वीकनेस और भी कंटिन्यू रह सकती है पिछले एक साल में। दोस्तों अगर आप मुझसे पूछें कि सर asian paints तो बहुत महंगा शेयर है, बिल्कुल सही बात है, लेकिन पिछले एक साल में ऑलरेडी स्टॉक टाइम कंसोलिडेशन कर चुका है, कोई भी रिटर्न नहीं asian paints में लास्ट 1 ईयर।
तो अगर आप मुझसे पूछें कि सर क्या स्टॉक को बाय किया जा सकता है, तो दोस्तों जिस प्राइस पे आप आज स्टॉक को बाय कर रहे हैं इसी प्राइस पे ये स्टॉक पिछले साल भी अवेलेबल था। अलग बात है हम लोगों ने सत्ताईस रुपये के आसपास ये स्टॉक बाय किया, हमने मतलब मैंने भी, मेरे मेंबर्स ने भी और आप, आप, आप लोगों ने भी I am sure आपने बाय किया होगा अगर आप हमारे रेगुलरली वीडियोज़ देखते हैं तो। लॉन्ग टर्म के लिए बेहतरीन स्टॉक है दोस्तों। ये सिर्फ पेंटिंग बिजनेस में नहीं है, ये overall home designing, overall interior designing के सेगमेंट में उतर चुकी है। फिर चाहे आप वॉशरूम या फिर यू नो बाथरूम डिजाइनिंग में बात करें या फिर फर्नीचर में बात करें, पेंट्स के बारे में बात करें, ब्लाइंड्स के बारे में बात करें, anywhere you you just name it and you know Asian Paints is there. इसीलिए दोस्तों मैं बहुत ही पॉजिटिव हूँ स्टॉक को लेकर के। asian paints के प्रेजेंट चार्ट के बारे में बात करें तो स्टॉक 3600 के लेवल से करेक्ट होकर के अभी 3150 के आसपास चल रहा है। लेकिन दोस्तों मेरे हिसाब से अगर आप पूछें कि सर आप क्या आप इस प्राइस पे स्टॉक को बाय करना चाहेंगे, my answer will be no. मैं स्टॉक को बाय करूंगा समवेयर अराउंड 3000। तो 3000 के नीचे कुछ भी ये स्टॉक गिरे, I think that should be taken as a value buy. At least मैंने जो मेरी जो लास्ट बाय है वो मेरी सत्ताईस रुपये के आसपास, जो मेरी लास्ट परचेज है वो सत्ताईस रुपये के आसपास है और वो मैंने परचेज किया था in the month of April, April या मई एग्जैक्टली मुझे याद नहीं आ रहा है, बट अप्रैल मई के टाइम पे दोस्तों जब ये यू नो रशिया यूक्रेन का वॉर जब यू नो अपनी चरम सीमा पे चल रहा था तो ये स्टॉक काफ़ी तेज़ी से गिरा था। उस समय मैंने स्टॉक बाय किया था। I am sure आप लोगों ने भी बाय किया होगा। क्या asian paints आपके पोर्टफोलियो में है? Do let me know your views in the comment section और किस प्राइस पे आपने बाय किया था, let's know in the comment section. And last but not the least दोस्तों, जो मेरा फेवरेट स्टॉक है उसका नाम है bajaj finance. दोस्तों लास्ट परचेज मेरी bajaj finance की, अगर मेरे को to the best of my memory जहाँ तक मुझे याद है, I think it should be somewhere around 5000। Otherwise जो मैसिव बल्क बाइंग करी थी मैंने वो करी थी 1800 टू 1900 के प्राइस रेंज में, आई थिंक 1900 के प्राइस रेंज में जब ये स्टॉक गिरा था कोविड क्रैश में, और उसके बाद से मैंने मैसिव बाइंग नहीं करी, थोड़ा थोड़ा ऐड किया है। अभी रिजल्ट्स के बारे में बात करें, जो ई टी नाउ का पोल था उसके हिसाब से इनका जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आना चाहिए था वो था 2638। कंपनी ने उसको बीट किया है, यू नो जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आया वो है 2780 करोड़। नेट इंटरेस्ट इनकम जो कि मार्केट की एक्सपेक्टेशन थी 2852 करोड़, उससे कहीं ज़्यादा बेहतर नेट इंटरेस्ट इनकम आई है। इसके अलावा हम लोग बात करें एनपीए की, तो जो एनपीए पहले थे पिछले क्वार्टर में 1.25%, उसमें ड्रॉप आया है, मतलब एसेट क्वालिटी इंप्रूव होती हुई दिखाई पड़ रही है, both on the front of gross NPA and net NPA. जो नेट एनपीए लास्ट क्वार्टर में था 0.51%, उसमें भी ड्रॉप है। तो कहने का मतलब क्या है, हर एक फ्रंट पे जो मार्केट की एक्सपेक्टेशन थी उससे बेहतर, अ, रिजल्ट्स पोस्ट किए गए हैं। और दोस्तों इसको कहने में मुझे कोई भी शर्म या फिर कोई भी, अ, संकोच नहीं होगा कि bajaj finance एनबीएफसी स्पेस का बेस्ट स्टॉक है। और अगर हम लोग बात करें स्टॉक के प्राइस टू अर्निंग रेशियो की जो कि है 45, तो स्टॉक कोई बहुत ज़्यादा एक्सट्रीमली ओवर वैल्यूड भी नहीं है। अगर हम लोग बात करें स्टॉक के परफॉर्मेंस की, मतलब मैसिव होल्डिंग है। अगर प्रमोटर की होल्डिंग की बात करें 55%, F I S D I S की होल्डिंग को इंक्लूड कर लें तो करीब करीब 90% के आसपास की होल्डिंग स्ट्रॉन्ग हैंड्स में। तो बताओ ये स्टॉक आपके पोर्टफोलियो में होना चाहिए या नहीं होना चाहिए?
और जिनको जिनको ये लगता है कि bajaj finance बहुत ही महंगा शेयर है, उनको बता देना चाहता हूँ पिछले एक साल में स्टॉक ने माइनस फोर परसेंट के रिटर्न दिया। मतलब क्या है कि पिछले एक साल पहले जिस प्राइस पे स्टॉक ट्रेड कर रहा था उसी प्राइस पे अभी भी ट्रेड कर रहा है। मतलब बिल्कुल भी ओवर रन अप नहीं है कि आप सोचें ऑल टाइम हाई पे बाय कर रहे हैं, नॉट एट ऑल। स्टॉक इस समय कंसोलिडेट कर रहा है, बहुत ही रीजनेबल वैल्यू जोन में है। इनफैक्ट पिछले एक महीने में स्टॉक करीब तीन परसेंट के आसपास गिरा भी है। तो अगर आप ये सोच रहे हैं कि कोई आप बहुत ऑल टाइम हाई का स्टॉक बाय कर रहे हैं, इट्स नॉट लाइक दैट. और लॉन्ग टर्म में दोस्तों कंपाउंडिंग स्टोरी का you know bang on stock है। अगर हम लोग बात करें पिछले तीन साल के परफॉर्मेंस की तो एक लाख को बना है एक लाख अस्सी हज़ार रुपये। Blue chip investment with eighty percent returns. अच्छा, ये तो हो गई पहली चीज़। दूसरी चीज़ जो, जो चीज़ आपको ध्यान रखनी है और यू नो इसको इससे फोकस नहीं हटाना है कि तीन साल का मतलब ये है कि ये कोई, ये कोई रिस्की पेनी स्टॉक नहीं ले रहे हैं आप। आप एक ब्लू चिप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं जिसको कि अगर आप चाहें तो अगले आने वाले पाँच सात आठ दस साल भी होल्ड कर सकते हैं। और वो स्टॉक अगर आपको इतने रिटर्न देता है, वहीं पर अगर आप एफडी अगर करते तो आपको पंद्रह परसेंट के रिटर्न मिलने के भी लाले हो जाते हैं। वहीं पर ये स्टॉक दे रहा है आपको एट्टी परसेंट के रिटर्न, जो कि सेक्टर और निफ्टी फिफ्टी और सेंसेक्स से ऑलमोस्ट डबल है। And the most interesting thing is stock का चार्ट। दोस्तों अगर हम लोग बात करें पिछले साल स्टॉक में, यू नो अक्टूबर नवंबर में स्टॉक इसी प्राइस के आसपास ट्रेड कर रहा था और स्टॉक अपने एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस 7500 7600 के आसपास फिर से यहाँ खड़ा हुआ है। दोस्तों अगर आप देखें तो यहाँ पे एक इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर का पैटर्न बनता हुआ दिखाई पड़ रहा है। Now if you observe this, ये स्टॉक यहाँ से ब्रेकआउट होने के लिए तैयार है। प्रेजेंटली स्टॉक ट्रेड कर रहा है 7400 के आसपास। जो लोग बिल्कुल शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर हैं तो दोस्तों यहाँ से स्टॉक 7600 के लेवल्स के लिए बिल्कुल रेडी है, तो इस टारगेट के लिए बाय कर सकते हैं। जो लोग लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स इन्वेस्टर हैं, यहाँ से स्टॉक 8500 जाने के लिए तैयार है इन मिड टर्म। तो आपको एटलीस्ट छः महीने का होराइजन रखना है। स्टॉक 8500 तक के लेवल जल्दी ही दिखा सकता है। वीडियो पसंद आया do smash the like button, also share with your friends. और इसी प्रकार की एकदम एग्जैक्ट स्टॉक पिक्स जानना चाहते हैं एग्जैक्ट राइट टाइम में, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, साइन अप करें and join our private group absolutely free of cost. See you there, bye bye for now.